नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा थूरिया। Uttar Pradesh के सभी निजी स्कूल अब सूचना के अधिकार अधिनियम के दायरे में होंगे और उन्हें अधिनियम के तहत मांगी गई जानकारी अनिवार्य रूप से देनी होगी। इससे गैर सहायता प्राप्त private school से सूचना प्राप्त करने में छात्रों और उनके अभिभावकों को इधर-उधर भटकने से राहत मिलेगी। आपको बता दें, राज्य सूचना आयोग यानी कि एस I C ने यह आदेश जारी किया है। राज्य सूचना आयुक्त प्रमोद कुमार तिवारी ने अपने आदेश में निजी स्कूलों में जन सूचना अधिकारियों की नियुक्ति करने को कहा है। उन्होंने ये भी कहा कि गैर सहायता प्राप्त निजी स्कूल RTI अधिनियम के दायरे में होने चाहिए और ये काफी समय से बहस का विषय रहा है। राज्य के निजी स्कूलों के सूचना के अधिकार के दायरे में आने का अर्थ होगा कि कोई भी व्यक्ति स्कूल की फीस, संचालन में खर्च, विद्यालय में खर्च संबंधी जानकारी स्कूलों से सूचना के अधिकार के तहत प्राप्त कर सकेगा। स्कूलों को ये जानकारियां अनिवार्य रूप से उपलब्ध करानी होंगी। आपको बता दें कि संजय शर्मा नाम के एक शख्स ने लखनऊ के दो नामी स्कूलों को लेकर अपील दायर की थी। इसके बाद राज्य सूचना आयोग ने इन दोनों निजी स्कूलों को निर्देश दिया कि वो सूचना अधिकारियों की नियुक्ति करें और सूचना अधिकार कानून दो हज़ार पाँच के तहत लोगों को जानकारी मिल सके। इससे पहले निजी स्कूल लोगों को अपने संचालन से जुड़ी जानकारियां ये कहकर नहीं देते थे कि उन्हें राज्य सरकार से कोई फंड नहीं मिलता और वो सूचना के अधिकार कानून के दायरे से बाहर हैं। हालांकि इस मामले में अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था कि अगर किसी शहर का विकास प्राधिकरण निजी स्कूल को कम दरों पर भूमि प्रदान करता है तो ऐसे स्कूल को राज्य की तरफ से संपूर्ण रूप से वित्त पोषित माना जाएगा। बाद में राज्य सूचना आयोग ने भी ये फैसला दिया था कि जिला शिक्षा अधिकारी मांग पर याचिकाकर्ता को फॉर्म में जिनका जिक्र है उन सभी जानकारियों को देने के लिए बाध्य हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।